वेलकम तो दा ओफिचियल यूट्यूब चैनल अफ कोटल अकेडमी आज हम डिसकस करने वाले हैं हमारा पेपर नमबर टू जिसमें हमारा यूनिट थ्री एंड यूनिट फूर हमने कवर किया था जो कि कोटल अकेडमी हेड ओफिस इंडॉर में 14042024 14 तारिक को कल शेडियूल किया गया था एंड आप में से बहुत सारे बच्चों ने यह पेपर अटेंड किया और बहुत सारे बच्चों नहीं वी आए तो मैं आपसे बोलना चाहूंगा कि सभी लोग अपनी तयारी को अन रिमार्क रखिए है ना राइट चलो तो शुरू करते हैं आज का डिसकसन पहला कोश्चन हमारे पास है इंडियन जियोग्रफी से राइट तो बिसिकली हम यूनिट थ्री और यूनिट फोर यहां पर पर डिसकस करने वाले हैं इसका मतलब क्या हुआ कि हमें जादा से जादा कॉश्चन हमें maximum कॉश्चन और पूरे कॉश्चन हमें कहां कौन से मिलेंगे यूनिट थी और यूनिट 4 के राइट so Indian geography and apart from this जब हम आगे continue करेंगे तो MP का जियोग्रफी चलिए तो फर्स्ट कोस्टन हमारे पास है कंचन जंगा, बद्रिनाथ, केदारनाथ are part of which of the following parts of Himalayas कंचन जंगा, बद्रिनाथ, केदारनाथ, Himalayas के निमलिखित में से किस भाग का हिस्सा है Trans Himalayas, Greater Himalayas, और Brhad Himalayas, Lesser और Middle Himalayas, लगू या मद्ध हिमाले या शिवालिक हिमाले तो सबसे पहले जैसा कि हमेशा मैं आपको कहता हूँ, फिर से मैं यह वो continue करूँगा कि हमें सबसे पहले करना क्या है कि question में जो जो important words हैं उनको select करके उसके बारे में details जाननी है यही होता है detailed discussion, यह proper आपको तरीके से इसको continue करना है तो हमारे पास अभी मैं अगर देखू तो हमें important term एक दिख रहा है बर्दरीनाथ, केदारनाथ, है ना, इसके अलावा हमारे options Trans Himalayas, Greater Himalayas, Lesser और Middle Himalayas, और Shivalik यह हमारे पास 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 यह 7 जो है हमें important terms दिख रहे हैं बाकी question frame करने की terminology है जितने हमारे पास important terms हैं हम उसके बारे में details से सारी चीज़े discuss करें लिखें उसके बारे में जब भी आप paper का paper देने के पास post paper analysis कर रहे हो तो यह चीज़े important हैं ध्यान में रखिए ठीक है तो अगर मैं कंचेन जंगा की बात करता हूँ तो कंचेन जंगा हम सभी जानते हैं कि सिक्किम में है राइट अगर हम बद्रीनाथ की बात करते हैं तो बद्रीनाथ हमें मालूम है उत्राखंड में चामोली डिस्ट्रिक के अंदर आता है इसी के अरसाथ साथ केदारनाथ की अगर हम बात करें तो वह उत्राखंड में रूद्र प्रयाग डिस्ट्रिक के अंदर आता है तो यह इनकी location होई current इंडिया का जो map है उसके according apart from this options में हमारे पास है ट्रांस हमालिया greater हमालिया lesser और middle हमालिया और शेवालिक हमालिया ठीक है तो इसका एक बार अपन map में समझ लेते हैं right so wide on the left narrow on the east यह एक rough map है सिर्फ हमारे समझने के लिए हमालिया का transition यह है ना western part में जो है वह wide है eastern part में कम है वाइड है ना तो इसको शुरू करते हैं जो हमारे पास सबसे उपर range हमें मिलती है वह है trans हमालिया इसके बास second number में जो हमें range मिलती है वह है greater हमालिया third number में जो हमें range मिलती है lesser और middle हमालिया और fourth सबसे नीचे south शेवालिक तो यह मैं जो one two three बोल रहा हूं इसका मतलब यह आप one two three मत समझ लेना इसका मतलब क्या हुआ कि हम north से south की और आ रहे हैं ठीक है यह समझने में इसी के साथ साथ अगर हम दूसरा classification एक करते हैं हिमालियास का तो वह regional classification कहलाता है रिजिनल classification में हमें क्या रिखता है पंजाब हिमालियास नेपाल हिमालियास इस्टन हिमालियास रइट तो यह अलग अलग तरीके classification हमारी understanding के लिए geography में बनाए गए हैं ठीक है राइट चलो हमारे पास question क्या था कंचन जंग वद्रिनाथ किदारनाथ आर पार्ट ऑफ विच ऑफ दी फॉलोइंग पार्ट ऑफ हिमालियास बात हो रही है वन टू थ्री फॉर इस तरीके category के डिवीजन में राइट तो इसका अंसर क्या होना चाहिए इसका अंसर होगा greater हिमालियास वाइब विकॉज आप सभी जानते हैं कंचन जंगा जो है वर्ल्ड की इंडिया की ही नहीं वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट थर्ड हाइएस्ट माउंट इन पीक है राइट फर्स्ट कौन है माउंट एवरेस्ट वह भी greater हिमालिया में ही आत यह सभी मैक्सिमम जो वर्ल्ड की टॉप हाइट के साथ पीक है वह यहीं पर मिलती है राइट तो यहां से एक प्रेक्ट क्लियर हो जाएगा अब चाहे आपको माउंट एवरेस्ट आये चाहे हो आपको ठीक है आंसर्स आने चालू हो गए है और भी कुछ सही आंसर्स है चा इसका अंसर हमें मिल चुका है peelhrad Himalya's और ग्रेटर Himalya's नेक्स्ट क्यों हमारे पास है which of the following statement is not correctly matched right और which of the following statement is not correct यहां मैज दो Kolं जैसा कुछ नहीं तो not correct हम ऐसा वोल सकते है ठीक है विच-व फॉलोईइं इस नौट कोरेक्ट यह statement by grammatical error आप सभी लोग सही कर लिजेगा correctly match हम कब बोलते हैं जब हमें match the column दिया रहता है तो हम यहाँ पर यह क्या वो लिएंगी correct right चलिए तो निमलिकित मैंसे कौन सा कथन सही नहीं है the highest peak of naga hill is सरमती सारमती नागा पहाड़ियों की सरवच्च चोटी सारमती है the maximum width of हिमाल्या in the state of कश्मीर हिमाल्य की सरवारिक चोड़ाई कश्मीर राज में है जीपला एंड नथूला पास आर in the state of हिमाचल प्रदेश जेपला और नथूला दर्रा हिमाचल प्रदेश राज्ज में हैं काटिया वार्ड पैनिसुल्ला काटिया वार्ड पैनिसुल्ला is an example of submerged coast line काटिया वार्ड प्रयादीप उन्मगन तट्रिखा का उधारन है ठीक है चलो एक एक करके अनलिसिस करते हैं दा हाइएस्ट पीक औफ नागा हिल इस सारा मती ठीक है क्या ये स्टेटमेंट सही है जी ये स्टेटमेंट सही है 386 मिटर्स एप्रोक्स इसकी हाइट है एगले स्टेटमेंट की तरफ चलते है टा मैक्सिमम वित्थ ऑफ हँंाल्या इस इन स्टेट ऑफ कश्मीर तो ये तो मैंने अभी पहले कोश्च 你ं में आपको बता दिया जो हेमाल्या की विट्त है वह वेस्ट साइड में जढ़ा है इस्ट में कंग है इस्ट में क्या है अरण्वाचल प्रदेश वैस्ट में क्या है यहां से तर्णिंड पॉइंट है मालिय का ओं यहां पर यहां पर ज्यादा है है हमारा यह स्टेटमेंट है हिए हो गया अब थर्ड स्टेट्मेंट की तरफ चलते हैं जीपला एंड नतुला पासे सार इंद इस्टेट ऑफ हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश बट हम तो न्यूज में सुनते हैं कि जब चाइना के साथ हमारा क्लैश होता है तो नतुला को पास का बहुत नाम आता है और नतुला पास जब हमने क्लैश के बारे में सुना था जि हहाँ हमने सुना है अल्मोस्ट मैक्सिमम टाइम न्यूज में तो यह हिमाचर प्रदेश में लिखा हुआ है तो यह स्टेटमेंट हो गया गलत अब चौथा वाला स्टेटमेंट और देख लेते हैं एक बार वैसे तो हमाई कॉश्चन में पूछा गया था कि इस नौट करेक्ट तो हमें अल्रेडी स्टेटमेंट एक मिल चुका है हम 99.99 परसेंट शूर हैं पर क्यों हम 0.1 परसेंट छोड़ें ठीक है तो काठीया वर्ट प्वाइनिस्विला इस एंग्जामपल सब्मर्ज कोश्ट लाइन तो अगर आपने यह नाम सुना है तो यह आपको गुजरात में शौराष्ट वाले रीजन में मिलता है और हां यह एक एक एक्जामपल है सब्मर्ज कोश्ट लाइन का तो हमारे पास a b और सब्सक्राइब तो डियो ऑप्षिन सही हो गए आंसर हमें कॉच्छन पूचा गया था कौन सा करेक्ट नहीं है तो सी करेक्ट नहीं है ठीक है आंसर हमें मिल चुका है कि सी यह थोड़ा सा डव यहां पर दिक्कत है उसको इग्णोर कीजिए ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं कि वन सेकेंड थोड़ा सब्सक्राइब चलिए थर्ड कॉच्चन हमारे पास है वाइट कलर्ड इनफर्टाइल स्वाइल शब्दों में ध्यान दाने की बहुत जरूरत है यहां पर वाइट कलर्ड इनफर्टाइल स्वाइल अगर हमने कॉच्चन अच्छे समझे लिया तो आंसर हमें अराम से मिल जाता है यहां पर डाउट नहीं है अग आंसर साने भी शुरू हो गया हमारे पास बहुत अच्छी बात है यहां पहले हम पर कॉच्चन समझेंगे वाइट कलर्ड इनफर्टाइल स्वाइल का क्या मतलब है जिसमें फर्टिलिटी हमें नहीं मिल रही है राइट सो क्या बोल सकते हम डजर्ट स्वाइल इक प्र ठीक है तो यह दो में से एक हो सकता है यह अब हम समझ गए अब यह फाइन सेंड की तरह ठीक है तो अब हम यहां पर शूर हो गए हाँ यह गुजरात वाला एरिया है वहां की बात हो रही है अगर आप साइंटिफिक वे में उसको इतना आपने डिटेल में पढ़ा है साइं इस उसकी देखी है तो एलकलाइन भी है निचर में तो यहां हम 101% कंफर्म हो जाते हैं कि यह गुजरात की बात हो रही है तो यह किसका कैरेक्टरेश्टिक है यह कॉश्चन ने पूछा गया है सफेद रंग की अनुपजाओ महीन रेत जैसी म्रदा होती है यह प्रकृती मे शारी होती है निमलिकित मैंसे यह किसकी एक विशेष्टा है रे भून खादर भावर बताए किसकी होनी चाहिए कमेंट वॉक्स में तो अगर कुछ टम हमें समझ में नई भी आ रहे हैं जो option में दिये हुए हैं तो हम यहां पर eliminate method चालू करते हैं तो वह कैसे कर सकते हैं कि हमें भावर और इनके बारे में तो हमने सुना है अगर आपने अच्छे से पढ़ाही किया तो इनके बारे में तो सुना है ठीक है तो क्या होता है खादर एंड भावर वाला जो एरिया है वो हमारे के नीचे शेवाली के नीचे पाया जाता है ठीक है तो एक वो हो गया पर हमारे question में आपने निकाला था कि यह गुझराइच से आपीशन हमारा गलत हो गया इसकी बात करें अगर तो यह जो है यह लेवेल स्व यह आंसर करेक्ट है और हाँ आप मेंसे जाड़तर स्टूडेंट्स के आंसर भी यही आये हैं ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं कॉशन नमबर फोर हमारे पास है जग्रा तथा हर्षनात पहाडियां निमलिखित में से किस राज्य में इस्तित हैं करनाटक, महराष्ट, गुजरात या राजिस्तान जाग्रा एंड हर्षना थेल्स आ लोकेटें इन विच आप फॉलॉइंग स्टेट्स करनाटका, महराष्ट, गुजरात और राजिस्तान किस में होनी चाहिए सबसे पहले तो इंडियन जोग्राफिक की हम बात कर रहे हैं तो हम अगर अच्छे से हमने पढ़ी है तो हमें प्रोपर नाम याद आने ही चाहिए यह जो नाम पहाडियों के दिये हुए है यह आरावली से रिलेटेड है ठीक है तो आरावली से रिलेटेड है तो आरावली से रिलेटेड है तो कि अब्वियस है हमारे पास आरावली जो है वो गुजराच, राजिस्थान, डेली से होके यह लाइन में मिलती है ठीक है तो यह और कि हमारे दो ऑप्शन तो यहां पर गए बचा गुजरात और राजिस्तान थिक है तो यह जो प्रॉपर यह नाम है यह पेक्ट्ट्टल कॉस्च्छन है और राजिस्तान में है यह साउथ ओर ये का पांट है और आप सभी को मालूम है फोल्ड मांटेन है जैसे की हिमालया है यह मालया जो है वो यंगर ONE है आरा वाली जो है वो ओलडर One है अब तो अरा विली कुछ जगों में ऐसा हो गया है जैचे कि शामला हिल दिली का बहुत famous area है और वहाँ पर आरावली देखो ना तो आरावली को फ्लेट हो गया है राइट सो इसका एंसर होना चाहिए डी राजिस्तान हाँ यह एंसर है आगे बढ़ते हैं पॉस्चिन नमबर फिप्थ वेर अमंग दा पोल राइंग डज वेगई रिवर एंड्स वेगई नदी निमलिकत मैं से कहा कि बढ़ते हैं अब आप में से कुछ को यह समझ में नहीं आ रहा होग कि कि आप में से सब लोगों को समझ में नहीं आ तो जितना ज्यादा importance जो है वो अगर unit 10 का है उतना ही importance unit 3 या unit 4 का भी है तो इसमें भी हमें उतना ही ध्यान देना पड़ेगा हाँ overall complete करना overall complete करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि broad way में चला जाता है एंपी की अगर हम बात करें तो maximum facts in limited space यह वहां का phenomenon है और अगर इंडिया और वर्ल्ड की geography की बात करें तो सबसे पहले यह answer हमें पता कैसे चलेगा इसमें पूछा कहा हो रही रिवर अगर हमें यहीं ने मालूम की रिवर की और इजनेट कहा होती है रहे चलो और ईजनेट तो छोड़ो कि स्टेट में प्रपर पाई जाती है तो हम इसस answer का option इस निकाली नहीं सकते ठीक है तो कहां पर यह है रिवर कि बताए किस state में यह रिवर वेगई रिवर तमिल नाडू सदन स्टेट अफ इंडिया तमिल नाडू में लोकेटेड है और इसका जो ओरिजिन वाला पॉइंट है इसका ओरिजिन वाला पॉइंट वेस्टन घाट का प्लेट्यूज है वेस्टन घाट यह अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ यह इंडिया, सल्थ इंडिया का मैप हो गया यह हो गए वेस्टन घाट यह हो गए इस्टन घाट, डिसकंटिनियूस चेन और यहाँ पर जो प्लेट्यू हो है यहाँ से निकलती है यह वाला एरिया तमिलनाड, तमिलनाडू और यहाँ से होकर यह पाकवे और पाक स्ट्रेट और यह टर्म सधार लीजेगा यह पाकवे यह इसका अंसर है तो प्रॉपर इंडियन जोग्रोफी में रिवर्स हमें अटलीस्ट यह याद होना चीज़ यह किसे स्टेट में मैक्सिमम पाई जाती हो सारी चीज़ है ना ठीक है सभी आप्शन, आप सभी के आप्शन बिलकुल सही है राइट, आगे बढ़ते हैं 6th question हमारे पास है which of the following valleys is not correctly matched निमलिखित में से कौन सी घाटी सही सुमलित नहीं है option number A हमारे पास है नूबरा वैली जो की अरणाचल प्रदेश में है डाउट है option number B चुम्बन या फिर कंबन वैली तमिल नाडू में है ठीक है option number C है हमारे पास जूकू वैली नागा लेंड ठीक है option number D है जो हमारे पास कांगरा वैली हमारे प्रदेश ठीक है तो अगर आप सभी थोड़ा सभी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है थोड़ा सभी आपको शोशल मीडिया या न्यूज में या पर टूरिजम में एडवेंचर में बाइकिंग वगरा में है तो आप सबसे पहले इसको कॉश्चन को आप लोग सबसे पहले सॉल्व करोगे इसको जिसको लद्दाक का ड्रीम है जिसका जो वहां जाना चाहता है जो घूमना चाहता है उसको मालूम है नुब्रा वैली एक बहुत ही फेमस टूरिश्ट श्पॉर्ट है जो कि लद्दाक ट्रिप में हर कोई कवर कर करना ही चाहता है तो यह जो हमारा हो गया लद्दाक में हो गया अरणाचल प्रदेश का सवाल नहीं होता आउट कॉश्चन में पूछा गया था नौट करेक्टली मेंच्ट तो यह उप्ष्ण नमबर ए ही हमें सही मिल गया ठीक है नुब्रा वैली जो है वो लद्दाक में है फॉर्मर जम्मू एंड कश्मीर अभी जम्म्यों कश्मीर के दो पार्ट हुए आप सभी को मालम है यूटी के रूप में है तो अभी जो है वो प्रॉपर लद्दाक में अगर यहां पर एक ऑप्शन में जे एंड के भी लिखा होता न तो ऑप्शन यही सही होता क्योंकि ल पॉलोंग रिवर्ड देखो मैंने आपको पहले भी बताया है कि कॉश्चन ऐसे ही बनते हैं जो माउथ में वर्ड होगा जो जादा से जादा बोला जाने वाला वर्ड होगा वो आपको कॉश्चन में उसी से रिलेड़ेट कुछ पूछ रिया जाएगा ठीक है और बाद मे अलग अलग पैक्स देखने लगोगे और डिटेल्स निकालने लगोगे तो आपको प्रॉपर मिल जाएगा ठीक है और यह हमने बहुत सुनाए भाकरा नागल डैम है ना किस चीज में सुनाए हाइस्ट कॉंक्रीट ग्रेविटेशनल डैम के रूप में है ठीक है तो इसके करें हमने बहुत सुनाए आज मैं आपको इक इम्पोर्टेंटेंट इसके बारे मैं और बताऊंगा ठीक है उसके बारे अपन इसको आंसर निकालने की कुशिश करेंगे ठीक है तो यह वह असल में एक डैम नहीं है दो यह एक नांगल ठीक है अब यह इसमें किसी को रोई right एक ही नदी में है एक ही नदी में ये बाद सही है बड़ दो अलग अलग डेम है और famous इसलिए है एक ही नाम से चलते है तो maximum लोगों को लगता है कि ये की बांद है एक नहीं है right दो है किस नदी में हैं सत्लोजरिवर सत्लोजरिवर में हैं जो अप्स्ट्रीम है ने सत्लोजरिवर की और डाउन्स्ट्रीम जो है पंजाब में अप्स्ट्रीम में पाये जाता है भाकराडेम और डाउन्स्ट्रीम में पाये जाता है नंगल्डेम यह दोनों मिलाके बनते हैं वाकरा नांगल डैम जो की concrete बेश्ड ग्रेविटेशनल डैम है ठीक है चलो इसका अंसर क्या था बी सभी लोगों ने बी बोला ठीक है राइट चलिए आगे बढ़ें यहाँ पर अगर यह clear ना हुआ हो तो हिमाचल प्रदेश में मैंने बताया बाकरा डैम और नांगल डैम जो है वो पंजाब में एक ही नजी है सतलोज वो यहाँ से आ रही है अप्स्ट्रीम मतलब कि ज्यादा हाइट में यहाँ पर हिमाचल प्रदेश में भाकरा डैम है और न निमलिक्षित में से किस इस्तित्थ है कांकेर वेशन इस सिचिटेटेटेश इनविच ऑब दे फॉलोविंग प्लैट्यू तो आप्छीन नम्बर ए हमारे पास है प्लैट्यू और डंड करायं सेकेंड है तेलंगनापडिव हाद है करनाटिका प्लैट्यू फोर्थ है टमि लाड़ प्लेटियो क्या आंसर होना चाहिए आंसर निकालने की कोशिश करो कैसे करेंगे यह मुझे सुना सुना लग रहा है अगर है 36 गर से रेलेटेड और यह पहला श्टैप हो गया दूसरा श्टैप हो गया अगर मैंने जेओग्रफी अच्छा से पढ़ि लोकेशन वह 36 गड़, तेलांगना, उडिशा और इन ही में ये प्लेट्यू की लोकेशन है ठीक है और ये बेसिन जो है ये 36 गड़ वाले इसी प्लेट्यू में पाए जाता है तो हमारे पार दो ऑप्शन तो ये एलिमिनेट हो गए करनाटक और तमिलनाडू एक बचा तेलांगना क्योंकि यहां पर तेलांगना वाला पार्ट यहां पर था एक जो है 36 गड़ ठीक है तो बेसिक फैक्षाल क्वेशन है और इसका आंसर भी क्या होना चाहिए ए ठीक है करेक्ट question no.9 यह तो question MPPSC में आ चुका है lakes नहीं लिखा हुआ था deposit लिखा हुआ था आप सभी को याद हो तो recent एक दू साल पहले वाले question paper में था और करेवा lakes की जगह करेवा deposit दिया गया था तो करेवा deposit वही है कुछ नहीं है है लेक्ट्राइंट deposit जो की लेक्स में भरके बना है तो यह हम सभी को मालूम है इस कांसर जम्मो कस्मीर है इसमें ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं है जम्मो कस्मीर में पाया जाता है है और यहां पर इंपोर्टेंट एक खेटी होती है सैफरन कश्मीर में इसको जैफरन भी बोला जाता है ठीक है तो इसकी यहां पर खेटी होती है इसी के लिए यह फेमस है राइट चलिए आगे बढ़ते हैं question number 10 question number 10 हमारे पास है which of the following river does not flow westward from सयादरी सयादरी क्या है यह क्या है सयादरी western घाट को बोला जाता है सयादरी इंडिया की जिवरफी यह western घाट हो गया discontinuous chain eastern घाट हो गया तो इसको जो है वो सयादरी भी बोला जाता है question हमारे पास है निमलिकेत में से कौन सी नदी सयादरी से पश्चिम की और प्रवावित नहीं होती है ठीक है अब हमें या तो ये सारी नदियों के नाम मालूम हो कौन-कौन सी होती है या तो हम एक दूरने की कोशिश करें कि कौन सी नहीं होती है तो अगर हमें option देखता हूँ तो एक मेरे पास है option भादर रिवर एक है जुआरी रिवर एक है माही रिवर और एक है भरत तो हाँ हमें मालुम है कि माही रिवर है माही रिवर जो है मैंने पढ़ा है धार से निकलती है धार से भी कहा निकलती है विन्द्यांचियल रेंजी के वेस्ट साइड से निकलती है क्योंकि question ने पूछा गया था does not flow westward from सयादरी बाकी रिवर जो है वो westward flow करती है हाँ माही जो है हाँ westward flow करती है बट सयादरी से नहीं कहां से विन्द्यान चल रेंज से ठीक है और बाकी रिवर्स के वी हम बात कर लेते हैं तो ये जो भादर रिवर है ये गुजरात सौराष्ट रीजन में है जोवारी नदी जो है गोवा माही मद्यप्रदेश और ऑप्शन डी क्या होना चाहिए कहां पे मिलती है ये रिवर्स नाम से ही समझ में आ रहा है कोई साउथ इंडियन स्टेट का होगा और हां साउथ इंडियन स्टेट से ही है केरल केरल से है राइट चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नमबर 11 हमारे पास है वेस्टन डिस्टर्वेंस ओकर नियर विच ओफ तिय पास्टी वी विवय्वठ विचो निम्मलिकित मेंनें किसके निकट acquire होता है लाल सागार रैट सी भूमतलर सागर mediteriancy, capsicum sagar capsicum, arabiancy कहां से होता है कहां से होता है ये भी मालूम होना चाहिए तो basic factor क्यों होता है ये भी मालूम होना चाहिए बताइए क्या होगा इसका answer comment box में बताइए क्या होगा इसका answer option number B कैसे, क्यों western disturbance चलो मान लिया आपका option है, आपने जो दिया है रिशी का, वो सही है बत क्यों होता है, इसका जवाब है क्या किसी के पास क्यों होता है वहाँ से मान लिया western disturbance जो है वो आप 2 मिनिट के लिए मान लिया विल्कुल सही बोल रहे हो mediterian से होता है, बत क्यों होता है क्या है इसके पीछे का reason अगर अपन मैं बताओ चलिए अगर अपन mediterian वाला reason देखते है न mediterian वाला reason मतलब Ukraine और आसपास का एरिया यहाँ पर उपर बनता है low pressure area जिसके कारण polar wind और north में चले गए अपन enter करती है south east south east से enter करते हुए जो पाकिस्तान पंजाब ने north इंडिया और एक fact आपको और बताना चाहूंगा मैं जो जितनी वी north maximum north इंडिया में बारिश होती है या फिर hills में snow गिरती है उसका सिर्फ एक ही वज़े है western disturbance और हाँ हमारे पास sexual question था इसका अंसर यही है Mediterranean इसकी वज़े क्या है कि Ukraine और उसके आसपास वाले area में high pressure develop होता है जिसके कारण polar region से थंडी थंडी हवा south east में enter करने लगती है और एंटर करके हमारे नौर्स इंडीया में बारिश या फिर snowfall होती है राइट चलिए आगे बढ़ते हैं अगला question question number 12 भी हमारे पास western disturbance से related ही है and which of the following is main reason for winter rainfall in north western इंडिया अरे अब भी मैंने इसके पहले वाली question में इसको discuss किया कि सिर्फ वही है जो एक main reason है वहाँ से पवन आती है हाँ ठंडी पवन आती है ठीक है चलो इसको अपने discuss कर लिया अब ही discuss किया इसको है न question number 13 हमारे पास है which of the following does not affect Indian monsoon निमलिक्त में से कौन भारती monsoon को प्रभावित नहीं करता है टिबबट प्लेट्यू टिबबट का पठार गल स्ट्रीम अल नीनो जैट स्ट्रीम राइट क्या होना चीए एक करका option देख लेते हैं टिबट प्लेट्यू बिल्कुल करता है temperature के कारण जो high pressure वनता है वसी कारण यहां पर बारिश जो है इंडिया में एंटर करती है साउथ वेस्ट मांसून की में बात कर रहा हूँ अल नीनो हाँ बहुत बड़ा importance है इसका इंडियान मांसून में तो effect वाली तो बात ही नहीं होती jet streams yes gulf stream no यह मेक्सिको में पाया जाता है और इंडिया के मांसून से इसका relation नहीं है मेक्सिको में Atlantic Ocean current में warm current होता है gulf stream और उसका इंडिया से relation नहीं है राइट चलिए इसका answer हो गया गुल्स्क्रीम कॉश्चन में हमें पूछा गया था डज नॉट अफेक्ट अगला कॉश्चन है मापस कॉश्चन नमर 14 विच फॉलिए इस से संबंध में निमलेकित में से कौन सा कथन सही है अल निनो मीन्स क्राइश्ट चैल्ड अल निनो का अर्थ क्राइश्ट चैल्ड है यह एक गरम महासागरी धारा है इट इस वाम ओशन करें यह आम तोर पर डिसंबर में पेरू टटके साथ दिखाई देता है भारती मंसून भी अल निनो से प्रभावित होता है इंडियन मांसून इस अफेक इसी के अलावा अगर हम देखते हैं अल निनो मींश क्राइश्ट चैल्ल तो हां इस्पैनिश वर्ड है अल निनो एक और जिसका मतलब ही होता है क्राइश्ट चैल्ड राइट इट इस वाम ओशन करेंट यहस इंट इस अवाम ओशन केरेंट aheadं अपेरस अपिल्ट अगला भी statement वाला question हमारे पास which of the following statement is correct regarding ला नीना ला नीना फिनोमेना occur due to colder than normal waters in the tropical pacific the pacific ocean region between the tropic of cancer and tropic of capricorn ला नीना घटना उस्ट कटित बंडे प्रशांत करक रेखा एबं मकर रेखा के मध्य प्रशांत सागर महासागर छेतर में समाने से ठंडे जल के कारण होती है ला नीना की विशेषता पश्चमी प्रशांत महासागरी छेतर में पश्चमी प्रशांत महासागरी छेतर में समान कमबाई डवाव का होना है ठीक है ला नीना वर्ष के दवारान रक्षिन पूर्व एशिया में विशेशकर उत्तर पश्चिम भारत और बांगला देश में ग्रीफ मांसून सम्मनित वर्षा सामाने से अधिक होती है ठीक है और परियोग तो सब्जी सही है ठीक है तो इस सारे स्टेटमेंट्स सही है डीटेल अंसर की में एक बारिस की डीट अगी हम बापिस से व्यस्तन सी कोष्ट का मतलब क्या हुआ जो हमारा इंडिया है यहां पर हमारा सयाधरी या वेस्टन घाट है और ये इस्टन घाट है तो यह हमारा ये western घाट का पहाड है और यह जो बाजू में जगह है यह हो गया हमारा western sea coast यह हो गई पूरी sea और यह हो गया coast तो हमारे पास question क्या है यहाँ पर मानसून किसकी वज़े से होता है which of the following monsoon causes rainfall on western sea coast of India तो obvious है इसका answer साफ होना चाहिए यह direction हो गया south north west east आप लोग बताओ कहां से आता है फिर दिखी रहा है न मैप में यह जाते हुए तो answer ही हो गया इसका southwest ठीक है quit out चलो आगे चलते हैं अगला question हमारे पास है question number 17 which of the following is not an effect of climate change निमलेखित में से कौन सा जलवायू परिवरतन का प्रभाव नहीं है change in sea current समुद्री धाराओ में बदलाव lack of ice in earth pole and mountain glaciers प्रत्वी के दुरवाओं और परिवरतिये glacierों में बर्फ की कमी cutting forest जंगलों को काटना और ocean acidification महासागर अमली करण एक एक option को फिर से देख लेते हैं मैं जैसा बोल रहा हूं समुद्री धाराओं में बदलाओ बिल्कुल होता है अगर global warming होगी अर्थ का temperature बढ़ेगा तो इससे होगा कि अर्थ जो है वो थोड़ा और गरम होगा अर्थ गरम होगा तो क्या होगा बर्फ पिगलेगी बर्फ पिगलेगी तो क्या होगा ओशेन में पानी जो है बढ़ेगा या फिर ज़्यादा के कारण घटेगा जो भी पॉसिविल्टी मेरे पास आना शुरू हो गए ठीक है तो फिर चेंज इंची करेंट अगर क्लाइमिट से इंची होता है तो उसका एफेक्ट बिलकुल है लेक ओफ आइस बिलकुल मैंने बताया और मांटें डेसियर में ठीक है कटिंग फॉरेश्ट इसका इस से लेना देना क्या है इसका इस से लेना देना यह है कि यह एक वज़े है ग्लोबल वार्मिंग की राइट ये उसका effect नहीं है, ये उसका cause है, ठीक है, तो answer हमारे पास हमें already मिल गया, उसे net certification भी बिलकुल है, अगर global warming होगा तो, और cutting forest जो है, वो इसका cause है, वो इसका effect नहीं है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, answer हमें मिल चुका है, इसमें C, अगला question हमारे पास है, according to forest survey report 2021, arrange the following state of India in descending order of their forest area, one selection report 2021 के according के अनुसार, भारत में निमलिखित राज्य को उनके वन के छेतरपल के अवरोही क्रम में विवस्तित कीजिए, हमारे पास जो option है, जिसके हमें arrange करना है descending order में, मतलब सबसे ज़्यादा सबसे कम, अंद्र प्रदेश, अवनाचल प्रदेश, छत्तिसगर्ड और ओडिसा, यह हमारे पास चार option में है, तो यहाँ पर question 2021 की report से क्यों दिया गया आपको, होना तो recent से चाहिए, है ना, तो forest survey report जो हमारे पास recent है अभी, वो 2021 की ही है, 2021 की ही recent है, ठीक है, तो इसको arrange करते हैं, तो मैं, क्या आपको मालूम है कि सबसे ज़्यादा जो है वो मत्रदेश में हैं, अगर होता तो आपके पास आसान हो जाता है इस question को solve करने के लिए, first number में जो हो, वो मद्रदेश है, second number में अड़नाचल प्रदेश, third number में 36 गड़, fourth में आन्दप्रदेश and fifth में उरिसा, right, तो अगर हम ये order समझें, first, second, third, fourth, two, three, four, one, क्या होना चाहिए answer? answer D, अगला question, according to forest report 2021, again forest report से question है, और which of the following is, top state showing highest growth in forest area, one report 2021 के अनुसार, वन छेत्र में सरवारिक व्रिद्धी दिखाने वाले शीर्ष राजी निमलिकित में से कौन सा है, आंद्रप्रदेश, तेलांगना, उरिसा, वेस्ट बंगल, factual question है और इसका answer है आंद्रप्रदेश, आगे बढ़ते है, question number 20, question number 20 is from mountains of India, silent valley is famous for which of the following, silent valley निमलिकित में से किसके लिए प्रशिद है, establishment of nuclear center, मझे नहीं लगता, overpopulation, more water storage, conservation of biodiversity and evergreen forest, obviously इसका answer simple सा question है और इसका answer जो है, answer number, option number D, आगे चल्टेश, 21, which of the following statement is false, mangrove vegetation grows in saline water, arjuna is main tree of tropical evergreen forest, euphorvious, a tree of tropical sroni forest, evergreen vegetation in India grows in areas with annual rainfall of more than 200 cm, कौन सा option इसमें से गलत है, कौन सा statement इसमें से गलत है, कौन सा होगा, mangrove forest की अगर हम बात करें, जैसे की सुन्दरवन, mangrove vegetation तो हाँ obvious है, saline water में ही होता है, जब समुद्र का पानी जो है, वो land में आता है, और वहाँ पर vegetation जो grow होता है, तो mangrove forest वहाँ पर develop होते हैं, और mangrove vegetation होता है, यह option हमाई पास सही हो गया, है ना, it is a tropical trony forest, ठीक है, यह भी सही है, इसका मतलब क्या होता है, tropical trony forest का desert में जो vegetation होता है, वहाँ पर, ठीक है, evergreen vegetation एंग्रोज अनुरेट फॉर्ण और more than 200, बिल्कुल, और यह कहाँ पाया जाता है, maximum, केरल और करनाटक, mainly यहाँ पर, evergreen vegetation पाया जाता है, यह भी option सही हो गया, इसका मतला option number भी सही नहीं है, और question की demand की according सही है, क्योंकि question में पुछा गया था, false, ठीक है, चलो, आगे बढ़ते हैं, why is crop rotation important, फसल चक्र निमलेखित में से क्यों आवश्यक है, to increase proteins in plants, to grow various crops, to increase fertility of soil, to maintain soil moisture, ठीक है, मद्र प्रिदेश जो है, वो depend ही agriculture में है, और agriculture में मद्र प्रिदेश की maximum population जो है, वो depend भी करती है, और हम सभी का भी किसी नदर की तरीके से agriculture में या तो family background होता है, या फिर maximum जो हम में से हैं, उनका होता है, ठीक है, तो इसका असानी सांसर मिल जाएगा, soil moisture से कोई मतलब ही नहीं है, crop rotation का, उसे soil moisture कैसे maintain होगा, soil moisture जो ह है, वो water के factor से rule होगा, ठीक है, to grow various crops, हाँ ठीक है, ये भी एक सही है, to increase proteins in plant नहीं, it is not right, to increase the fertility of soil, ठीक है, तो अब ये दो option हमारे पास सही दिख रहे हैं, ठीक है, ये तो होगया हमारा commercial form में important, पर अगर आपन geographical point of view से question समझें, तो question demand कर रहा है कि crop का rotation क्यों important है, crop का rotation इसलिए important है, क्योंकि हर वार हमें एक फसल लगाएंगे न, तो उस फसल के कारण, soil का जो nutrients है, एक ही तरह के फसल लगाने में, वो सारी खतम होती जाएंगे, तो फिर उसकी productivity घरती आएगी, तो करते क्या हैं कि अलग अलग फसल लगाते हैं, जिससे की soil की fertility बनी र करेक्ट, आप सभी ने जिसने भी सी अंसर दिया है, रिशिकार, देवेंड, सभी बिलकुल सही है, करेक्ट, चलिए, आगे बढ़ते हैं, question number 23, question number 23 हमारे पास है, the most irrigated state in terms of percentage of total area is Punjab low, आपको question में ही अंसर दे दिया गया, question में ही आपसे बता लिया, गया कि percentage के basis में अगर हम इंडिया में देखे तो most irrigated जो है वो पंजाब है, ठीक है, अब irrigation facility is available on how much percent of a falling area in this state, मतलब कि इस प्रदेश में निमलिकेत मैं से कितने प्रतिशाच शेत्पृल की सचाई की सुविरा उपलब्द है, सबसे जादा पंजाब में है, यह तो हमें question में question है, 99% इसका answer है, आगे बढ़ते हैं, next question हमारे पास है, शंकोष नदीन इमलिकेत मैं से किन दो राजियों के मद्द सीमा बनाती है, शंकोष रिवर forms the boundary between which of the following two states, बिहार और वेस्ट वंगल, आसाम और अरुनाचल प्रदेश, आसाम और वेस्ट वंगल और वेस्ट वेंगल question, right, map देख लेते हैं एक बार, geography में मैक से ही काम आता है, पिछली class में आपको बताया है था, map हर जगे काम आता है, right, तो अगर अपन लोग, rough map है, वेस्ट वंगल, आसाम, यहाँ से निकलती है नदी, और वेस्ट वंगल, और असम के वीच, boundary बनाती है, असम और यह वाला पार्ट हो गया, अपना असम और यह हो गया, अपना वेस्ट वंगल, इसके वीच, boundary बताती है, maximum time आप देखते होगे कि, दो state के वीच में एक river होती है, जो कुछ हिस्सा उसका boundary का बनाती है, और ऐसा क्यों होता है, कभी आपने सोचा है क्या, ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि जो water resource है, वो scared है, अभी हमारा, हमने कितने वार देखा कि south में हमें कितने वार water crisis देखने मिलते हैं, जहां पे दो state आपस में लड़ जाते हैं उस पानी के लिए, इसलिए जो maximum time जो waters design की जात तो फिर clash होगा, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, इसका answer हमें मिल चुका है, असम और वेस्ट विंगॉल, 25th नमबर question हमारे पास है, correctly match the following multipurpose project with their respective rivers, निमलिखित बहुत देशी परियोजनाओं को उनकी संबंदित नदियों से सम्मलित कीजिए, फर्स्ट लिस्ट में हमा हमारे पास कुछ नाम दिये के हुए है, इदुकी प्रोजेक्ट, माटा टीला, नागरजुना और पॉंच पार्ट प्रोजेक्ट, तो अब हमें इस में से कुछ पता चले ना चले यार पर अगर मैंने MPE का स्टूडेंट, MPEC के तैयारी कर रहा हूं, तो यहां से एक चीज माटा टीला प्रोजेक्ट जो है, वो बेतवा में, यह मैंने पढ़ा है, क्योंकि मैं MPEC की आप तैयारी कर रहे हैं, तो अपने यह पढ़ा हुआ है, अब बी ओप्शन का, ओप्शन नमबर वन, अगर हम यहां पर देखने हैं, तो हमें सिर्फ ओप्शन बचते हैं, एक य और एक ही यह, यह यहां पर कैंसल हो जाता है, यह यह भी यहां पर कैंसल हो जाता है, ठीक है, अब हमारे पास अप्शन बचते दो, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, सही, दुक्की जो प्रोजेक्ट है, यह, प्रियर रिवर में हैं, नागर जुना क्रिशना में हैं, ठीक है, फोर, गोदावरी में हैं यह, तो आप्शन नमबर भी हमारे पास हमको सही मिल जाता है, राइट, चलिए, आगे बढ़ता है, अगर्टेंग, अकॉर्डिन तो एन्योल रूपोर्ट 2020-2021, आफ दे अफ्याइट्यू फॉर्ट फोलोईंग् तू स्टेट्स आर मेजर प्रोड्यूजर ऑफ आयरन ओर, खान मंत्राले, की वार्शिक रिपोर्ट 2021, इसके अनुसार निमलिकित में से कौन से दो राजिभारत में लव आयसक के प्रमुक उत्पादक हैं और इसा चत्यसगर्ड जारखंड और करनाटिक का कौन-कौन से हैं तो जो आयरन ओर है ना वह प्रॉपर थोड़ा बहुत पार्ट में मद्ध प्रिदिस के इस्टन पार्ट में पाये जाता हूं वहीं से आगे लगा चत्यसगर्ड एक तो हमें ऑप्शन मिल जाता है चत्यसगर्ड और दूसरा दूसरा कौन सा है उड़िसा आइसर कौन सा हो गया आगे बढ़ते हैं 27 नमर कौशन हमारे पास है लिस्ट दी हुई है उसको करेक्टली मैच करना है कोईला छेत्र और इसी का रावा वह कहां पर लोकेटेड है उसकी इस्तिति ताल्चर सेकेंड डिया है करंडपुरा थर्ड डिया है सिंग रॉली और फोर्थ डिया है सिंग रैनी दमुदर वैल सोन वैली गोदावरी वैली और इसी के साथ साथ महा नदी क्या होना चाहिए साही आंसर क्या होना चाहिए 27 का करेक्ट आंसर एक बार मैच करके देखिएगा करेक्ट आंसर भी आएगा कि तेंटीए नमबर कॉशन इस फोलेंगे इस नौट करेक्टली मैच्ट निम्लेकित मैंसे कौन सा साही सुमिलित नहीं है प्रात्मिक प्रायमेरी एनर्जी यह टाइडल पावर, कमर्चियल एनर्जी, और इनिमल डंग, नौन कन्वेंशनल एनर्जी, सोलर एनर्जी ठीक है चलो इसके बारे में बात कर लेटे हैं थोड़ा सा और आंसर निकाल लेते हैं तो question में अगे हमारे पास पूछा गया है not correctly matched ठीक है तो नीचे से चालू करते हैं non-conventional energy जो है वो solar energy है बिल्कुछ सही चीज है क्योंकि non-conventional ही है ना conventional energy मतलब regular use होती है मतलब की ओईल डीजल पेट्रोल बगएरा सारी चीज है और non-conventional जो है वो solar energy बिल्कुछ सही statement है non-commercial energy ठीक है तो यह जो है यह इतना ज्यादा इसका commercialization अभी हुआ नहीं है ठीक है अभी proper animal का यूज खाना बगएरा बनाने में या फिर गाओं में या फिर किसी और और चीज में करते हैं बड़ कमर्शियल यूज इतना ज्यादा हुआ नहीं है इसलिए हां मैक्सम में यह भी स्टेट्मेंट साहिए commercial energy जो oil and gas है बिल्कुल है पेट्रोल डीजल यह सभी चीज नहीं है commercial energy के अंदर ही आती है टाइडल पावर नहीं आती है आगे बढ़ते हैं कौशन नमर टेंटी नाइन विच फॉलॉइंग स्टेट इस दा लार्जेस प्रोड्यूजर ऑफ सोलर एनरजी इन इंडिया निमलिकेत राजियों में से कौन सा राज भारत में सरवादिक सौर रजा का उत्पादक है आंदरप्रदेश राजिस्थान तेलांगना करनाटका कौन सा है कुछ समय पहले तक राजिस्थान था बट अभी अभी कौन सा है कुछ समय पहले तक करनाटका था और इसको थोड़ कुछ समय पहले राजिस्थान ने बाइपास किया है और फस्ट नंबर में सेकेंड में आ चुका है करनाटका राइट और कॉस्चेन में आपको यही पूचा गया है कि कौन सा राज भारत में सरवादिक सौर उर्जा का उतपादक है तो जो एक डाटा है मेरे पास अगस्त दो हजार तेईस तक का उसके अकॉर्डिंग 17.8 गीगावर्ट यह उसका टोटल ऑपरेशनल जितने भी फ्लांट है उसका टोटल आउटपूट है ठीक है चलो अगर आपने पढ़ा होगा और सही अंसर लगाया होगा तो त्रपूरा इसका आंसर है राइट चलिए आज के लिए इतना ही इसके आगे कंटिनू करेंगे हम कल सेम टाइम सेम प्लेस कोटल अकैडमी यूट्यूब चैनल राइट जैहिन